जय माता दी दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन अपने घर पर आसान तरीके से आप पूजा अर्चना कैसे करें वो जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं, तो आप वीडियो पर एंड तक बने रहें। यदि आपने उस दिन कुछ सोने की वस्तुएं खरीदी हैं तो भी आपको पूजन के साथ में रखना है, जो चीज़ें हमें दान देनी है वो भी रखना है। भगवान गणेश का नाम लेते हुए हम गणपति जी को एक सुपारी पर मौली के धागे लपेटकर आसन देकर, चावल का आसन देकर यहाँ पर विराजमान करेंगे। अभी हम आवाहन भी करेंगे। इसी के साथ में हमें गौरी माता को भी इस तरह से हाथों पर हल्दी लेकर बना लेना है। आप चाहें तो गोबर से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो भगवान गौरी और गणेश की पूजा एक साथ की जाती है और इनके पूजा के बिना हमारी पूजा अधूरी भी होती है। और दोस्तों यहाँ पर विशेष चंदन तिलक की बात है, तो ये है केसर के धागे, इस पे गंगा जल मिलाएंगे और थोड़ा सा हम हल्दी मिलाकर ये विशेष चंदन हम तैयार करेंगे। चांदी की कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे अपने बच्चों के मस्तक पर, कंठ पर, गले में, नाभि में आप लगाएं। विद्या के लिए बहुत ही शुभ होता है। और जो आपने सोने की चीज़ें खरीदी वो भी आप पास में रख लीजिए। और ये बेसिक सामग्री है, जैसे कि इस दिन चने का दाल का अक्षत हम भगवान विष्णु को चढ़ाते हैं और चावल का अक्षत माता रानी को चढ़ाते हैं और कुछ वस्त्र, मौली के धागे, हल्दी, कुमकुम, ये सारी चीज़ें हम रख लेंगे। यहाँ पर है ये लोटा, हम इसमें जल भरकर दान करने वाले हैं। आप चाहें तो मिट्टी का घड़ा भी ले सकते हैं, लेकिन जो भी चीज़ें आप दान करें उसमें जल भरकर ही करें, खाली पात्र दान ना करें। आप जग भी ले सकते हैं, ग्लास भी ले सकते हैं। तो हमने इसे जल से भर दिया है। अब इसके ऊपर हमें रखना है कुछ मिष्ठान। तो देखिए आप पत्तल दोने में भी रख सकते हैं, आप पात्र में रख दीजिए, बाद में आप उसे किसी बर्तन में रखकर दान करेंगे, यानी वही चीज़ रखिए जो आपको दान करना है। तो अभी हम अपने घर के बर्तन में रख रहे हैं, बाद में हम उसे पत्तल में रखकर दान करेंगे। दक्षिणा के साथ में कुछ मौसमी फल मिष्ठान रखकर आप दान करें। तो ये चीज़ें हो गई हमारे दान की। इसे अभी मनसना है इसलिए हमने पास में रखी है, ठीक है। अब यहाँ पर सभी चीज़ें आप, जैसे श्री यंत्र है, पढ़ने के लिए कनक धारा की पुस्तक है और ये है कलश। तो कलश के अंदर क्या-क्या चीज़ें डाली हैं, क्योंकि मैंने कलश बना लिया है, इसके अंदर कुछ विशेष चीज़ें डालेंगे, जैसे कि कमल गट्टे, हरी इलायची, चांदी या तांबे के सिक्के हम डालेंगे, साधारण सिक्के भी डाल सकते हैं, लौंग, इलायची, सुपारी, ये सारी चीज़ें आपको डालकर कलश तैयार करना है। कुछ श्रृंगार की सामग्री आप ज़रूर चढ़ाएं जो भी आपके पास में हो। देखिए हल्दी है, हल्दी सोना स्वरूपा मानी जाती है, तो आप हल्दी ज़रूर चढ़ाएं। और यहाँ पर चूड़ी, बिंदी, महावर, मेहंदी, आलता सभी चीज़ें मैंने ली हैं। और ये है मौसमी फल। तो फलों में हमने आम, कच्चा आम है, पक्का आम है, ककड़ी है, केले हैं, ये सभी चीज़ें ली हैं। थाली में हमने एक थाली भोजन सूखा लगाया है, चने की दाल है, चावल है, ये बढ़िया है। और यहाँ पर दक्षिणा, हल्दी, नमक और ये है शक्कर और आटा। तो बस इन सब चीज़ों को एक साथ करके आप पूजा की शुरुआत करें। सबसे पहले सभी चीज़ों को आप शुद्ध करें। आप स्वयं भी आचमन कर लें, तीन बारी आचमन करके।
उसके बाद हम संकल्प लेंगे। संकल्प लेने के लिए हाथ में अक्षत, दक्षिणा और इस तरह से पुष्प भी आप ले लीजिए, अभी मेरे पास ज़्यादा पुष्प नहीं है। और भगवान गणेश का ध्यान करेंगे। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। भगवान गणेश निर्विघ्न हमारे सभी कार्यों को पूर्ण करें, हमारी पूजा को संपन्न करें। माता लक्ष्मी की कृपा हमारे घर में सदैव बनी रहे, ऐसी कृपा के साथ में प्रार्थना के साथ में पूजा की शुरुआत करें। अब हम गणेश भगवान का आवाहन करेंगे। हे गणेश भगवान, आप विराजमान हो, आपकी पूजा अर्चना हम करना चाहते हैं। इस तरह से गौरी जी का ध्यान करते हुए गौरी गणेश का आवाहन करेंगे, जल घुमाएंगे। उसके बाद फिर थोड़ा सा हाथ में अक्षत लेकर हम वरुण देवता का ध्यान करेंगे, क्योंकि जल में बहुत सारे देवी देवता निवास करते हैं वरुण देवता के साथ में। तो बस इस तरह से उनका आवाहन करने के बाद पूजा की शुरुआत करें। पूजा की शुरुआत में आपको दीप प्रज्वलित करना है, क्योंकि दीप हमारे पूजा के साक्षी होते हैं। घंटे की ध्वनि करते हुए इस तरह से पूजा की हम शुरुआत करेंगे। और अब हम सबसे पहले दीप देवता का पूजन करेंगे, जल घुमाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे पंखे की हवा से दीप को कोई नुकसान ना पहुँचे, इसलिए हम थोड़ा सा कवर कर दे रहे हैं। हल्दी कुमकुम अक्षत से दीपक का पूजन करेंगे और फिर कुछ मिष्ठान, कुछ मिश्री, कुछ मीठे का भोग लगाकर दीप देवता को प्रणाम करेंगे। इस तरह से आप पूजा की शुरुआत करें। अब हमने एक खाली पात्र ले लेना है, जो भी जल घुमाएंगे वो हम रखेंगे, इसलिए हमने ये रखा है। अब हम वरुण देवता का पूजन करेंगे। तो देखिए, आप गणेश जी का भी पूजन कर सकते हैं और वरुण देवता का भी कर सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं कि आप पहले किसकी करें। यहाँ पर हम तिलक, हल्दी, कुमकुम जो भी है आम के पत्तों पर, कलश पर, सभी चीज़ों पर हम लगाएंगे। अब भगवान गणेश की पूजा हम करेंगे। तो यहाँ पर हमने स्नान करा दिया है और ये वस्त्र पहना रहे हैं। तो जैसे स्नानम कुरु, वस्त्रम समर्पयामि, चंदनम समर्पयामि, हल्दी कुमकुम सिंदूर जो आपने स्पेशल चंदन बनाया है वो सभी चीज़ें आप चढ़ा दीजिए, अक्षर चढ़ा दीजिए, दुर्वा चढ़ा दीजिए, सब चीज़ें। तो जितनी भी चीज़ हम चढ़ाएंगे, समर्पयामि यानी समर्पण की भावना से हम सभी चीज़ों को चढ़ाते हैं। अब यहाँ पर जनेऊ चढ़ाएंगे तो जनेऊ कच्चे धागे को हाथ में सात बारी लपेटकर हल्का सा हल्दी लगाकर हम गणेश जी को अर्पित करेंगे। आपके पास जनेऊ नहीं है, इस तरह से आप चढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो बस मिष्ठान का भोग लगाइए। दुर्बा हमने चढ़ाया, अभी अक्षत चढ़ाया है और ये है फल का भोग। तो यहाँ पर जो हमने संकल्प वाला है उसको हटाकर, क्योंकि ये मेरा पात्र नया है, इसी में हमने भोग लगा देना है। गणेश जी को जल घुमाना है, प्रणाम करना है। तांबुल भी आप चढ़ा दीजिए, जैसे कि एक पान के पत्ते पर लौंग, इलायची, सुपारी और दक्षिणा। बस यहाँ पर गणेश देवता की पूजा संपन्न हो गई। अब हमने क्या करना है कि हम लक्ष्मी माता और भगवान विष्णु की पूजा करेंगे, स्नान कराने का भाव करेंगे।
और यहाँ पर हम वस्त्र पहनाएंगे। तो आप मौली के भी वस्त्र पहना सकते हैं धागे के रूप में, जैसे गणेश जी को पहनाया था। उसके बाद हम तिलक लगा रहे हैं केसर चंदन वाला, ठीक है। तो यहाँ पर सभी जो आपके वरुण देवता हैं, गरुड़ जिसे कहते हैं, वाहन है भगवान विष्णु के, माता लक्ष्मी के, सभी को हम इस तरह से चने की दाल का अक्षत भगवान विष्णु को, माता रानी को अक्षत लगाएंगे, चावल का। इस तरह से हम सभी को चंदन टीका यानी कि जो श्री यंत्र रखे हैं वहाँ पर भी और जो पुस्तक है उसमें भी। अब हम माला यानी पुष्प हार चढ़ा देंगे और आप चाहें तो पुष्प भी चढ़ा दीजिए। यहाँ पर मिश्री का भोग हम माता रानी को लगा रहे हैं। दोस्तों हमने यहाँ पर नीचे एक तुलसी पत्र पहले से ही रख लिया था क्योंकि बातों बातों में भूल हो जाती है। तुलसी पत्र भगवान विष्णु के लिए है और माता लक्ष्मी को सादा भोग हमने लगाना है। तो तुलसी पत्र के साथ ही आपको भोग लगाना है क्योंकि गणेश जी को भी तुलसी पत्र नहीं चढ़ाना है, तो गलती से लग ना जाए इसलिए मैंने पहले ही चरणों में रख दिया था। इस बात का आपको ध्यान रखना है। सभी चीज़ें चढ़ाने के बाद हम तांबूल चढ़ाएंगे, लौंग, इलायची, सुपारी और पान के पत्ते पर रखकर जल घुमाएंगे। घंटे की ध्वनि से हम प्रार्थना करेंगे, निवेदन करेंगे, क्योंकि जब भी हम भोग प्रसाद चढ़ाते हैं तो निवेदन। यहाँ पर दक्षिणा चढ़ा दिया है। अब हम सोने की पूजा करेंगे, चांदी सोना जो भी आपके पास है, इस तरह से केसर का तिलक लगाएंगे। हल्दी का तिलक लगाते हुए जो भी आपने दान करना है उस पर भी हल्दी कुमकुम का तिलक लगाएंगे और हम प्रणाम करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से आपको पूजा की सभी विधियाँ करते हुए हम श्रृंगार की सामग्री चढ़ाएंगे। दोस्तों मैंने सिंदूर अभी माता रानी को लगाया, वो थोड़ा सा स्किप हो गया है, कभी-कभी ऑन ऑफ करने में गड़बड़ी हो जाती है तो माफ़ करिएगा। श्रृंगार में जो भी चूड़ी बिंदी आप पास में रख दीजिए, बाकी थाली आप साइड में लगा दीजिए। देखिए विशेष श्रृंगार होता है चूड़ी, बिंदी, सिंदूर और ये इत्र। तो इत्र थोड़ा सा रुई में लगाकर आप सभी देवी देवताओं के पास में रख दें। इस तरह से सभी श्रृंगार होने के बाद माता रानी को हम दर्शन कराएंगे, यानी कि शीशा माँ को दिखाएंगे। माँ कितनी खूबसूरत सुंदर लग रही हैं, माता रानी विष्णु भगवान के साथ विराजमान है। और इस तरह से धूप दीप हम दिखाएंगे। सभी चीज़ें अर्पित करने के बाद धूप दीप हम दिखाते हैं। उसके बाद जो दीप आपने लगाया है उसी को भाव से हम इस तरह से दिखाएंगे। अब उसके बाद आप पाठ करिए, मंत्रों का जप करिए, आपका जो दिल करे आप करें। मंत्र में आप चाहे माता लक्ष्मी का मंत्र ले, चाहे कोई भी मंत्र आप लेकर जप सकते हैं। ओम श्रीं सई नमः, इस मंत्र से 108 बारी आप जप करेंगे और वहीं पर हम कनक धारा स्त्रोत का पाठ करेंगे। तो देखिए सभी चीज़ें विस्तार से बताने में वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है, इसलिए मैंने उसको आपको दिखाया नहीं है। कनक धारा की पुस्तक आप पढ़ लें। उसके बाद हम आरती करेंगे। तो देखिए आरती में भी बहुत सारी बहनों को कंफ्यूजन थी किसकी आरती करनी है। तो देखिए भगवान गणेश का नाम लेकर सिर्फ माता लक्ष्मी की भी आरती की जा सकती है और आप सभी की आरती कर लीजिए। इस तरह से आरती करने के बाद जल से शीतलीकरण करना है। तो देखिए शीतलीकरण करना बहुत आवश्यक है क्योंकि अग्नि का ताप हमें देवी देवताओं पर बहुत अधिक ना हो, इसलिए जल से शीतलीकरण करने के बाद हम भगवान को आरती देंगे। उसके बाद जितने भी आप अपने पूजा मंदिर में भी आरती दे सकते हैं। उसके बाद रखकर फिर फिर से शीतलीकरण करेंगे और स्वयं आरती लेंगे दोनों हाथों से।
इस तरह से घुमाते हुए अग्नि के ताप को मुखमंडल पर हम भाव से महसूस करेंगे। ठीक है, अब ये जो आरती है आप अपने बच्चों को, अपने परिवार में, आपके बड़े बुजुर्ग उनको भी आप दे दीजिए, पूरे घर में आरती को घुमा दीजिए। अब उसके बाद बारी आती है कि अब हम यहाँ से क्या चीज़ें हटाएं और क्या चीज़ें छोड़ें। तो देखिए, जब तक हमारा दीपक जल रहा है सिर्फ हम भोग हटाएंगे। जितनी भी चीज़ें हैं, आप दान की भी चीज़ें हटा लीजिए, आप दान देना चाहते हैं तो आप दान दे दीजिए। ये फल मिठाइयाँ आप अपने घर में, परिवार में, पड़ोस में बांट सकते हैं, स्वयं इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद आपको भोग हटाने के बाद आप क्षमा प्रार्थना ज़रूर करेंगे। ठीक है, क्षमा प्रार्थना में आप मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम ये वाला मंत्र है, हम स्क्रीन पर लिख दे रहे हैं। आप दोनों हाथों को जोड़कर प्रार्थना करते हुए कि हे माँ लक्ष्मी, भगवान विष्णु, हमें पूजा करने का ज्ञान हमें कुछ भी नहीं है, जो कुछ भी मैंने कम या अधिक किया उसे आप स्वीकार करें और सदा के लिए हमारे घर में।